श्राद्ध माने श्रद्धा से किया हुआ कृत्या श्राद्ध में क्या मुख्य पिंड दान करते हैं ब्रह्मांड और पिंड पिंड माने शरीर ब्रह्मांड जो अव्यक्त निर्गु निराकार चेतना जब हम शरीर छोड़के निर्गुर निराकार में समा जाते हैं अनंत ब्रह्म में समा जाते हैं फिर भी वहाँ जो मन होता है वो उस मन को सुक्ष्म शरीर या कारण शरीर को ये लगता है कि अरे मैंने ये खो दिया मेरा वो छूट गया मेरा शरीर ये भाव बनी रहती है कुछ समय तक ये विस्तृत ब्रह्मांड में जो चाया हुआ छेतना जो है सुक्ष्म शरीर सुक्ष्म शरीर चाहती है कि मेरे को एक शरीर मिल जाए तो ये वासना छूटी नहीं तब बेटा या बेटी कहते हैं कि आपको पिंड फिर मिल जाएगा ब्रह्मांड में रहते हैं तो पिंड की आशा रहती है पिंड में रहते तो ब्रह्मांड की आशा रहती है, यह मनुष्य का स्वभाव है, तो जब ब्रह्मांड में समाने लगे, कि तब पिंड की चाह भी इदी मन में रहा हो, आप फिकर मत करिए, आपको पिंड मिल जाएगा, हम पिंड दान देंगे आपको, तो दिल से तरपंड देते हैं, दिल क्यों देते हैं, मन लोग जो आत्मा मरने के बाद भी उसके मन में इच्छाएं रह गई हो, वासनाएं रह गई हो, तो दिल मने क्या, सबसे चोटी चीज, तो उनको कहते, आरे तेरे मन में जो चीजें गूम रही है, यह तो तिल जैसा है, चलो उसको वो मिली जाएगा, तृप्त हो जाओ तो, जल के साथ तिल को नीचे छोड़ते हैं, इस तरह से तुम अपने मन की जो चुटी चुटी ख्यालें हैं, वासनाएं, इच्छाएं हैं, राग हैं, द्वेश हैं, सब छोड़ो, इस तरह की भाव से, प्रेम से, उनको स मरपन करना ये इश्रात है,